हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है टारगेट CLASSES में। इस वीडियो में हम कला और संस्कृत से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे जो आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण हैं। देखते हैं आज का पहला प्रश्न। तोताए हिंद के उपनाम से जाने जाते हैं अमीर खुसरो, मिर्जा गालिब, जियाउद्दीन बरनी, इब्न बतूता। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए अमीर खुसरो। प्रश्न संख्या दो, अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? आगरा में, बाराबंकी में, एटा में, इटावा में। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी एटा में। प्रश्न संख्या तीन, अमीर खुसरो किसके शिष्य थे? सैफुद्दीन महमूद, निजामुद्दीन औलिया, मोहम्मद खुसरो, मोहम्मद खान। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी निजामुद्दीन औलिया। प्रश्न संख्या चार, अमीर खुसरो किस शासक के दरबारी कवि थे? चंद्रगुप्त द्वितीय, अलाउद्दीन खिजली खिलजी, कुतुबुद्दीन ऐबक, हर्षवर्धन। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अलाउद्दीन खिलजी। प्रश्न संख्या पाँच, अमीर खुसरो का वास्तविक नाम क्या था? मोहम्मद हसन, मोहम्मद हुसैन, मोहम्मद खुसरो, मोहम्मद खान। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए मोहम्मद हसन। प्रश्न संख्या छः, महान हिंदू विधि निर्माता थे? कपिल, कौटिल्य, मनु, वात्स्यायन। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी मनु। प्रश्न संख्या सात, भारत में सूफी संप्रदाय का संस्थापक किसे माना जाता है? ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को, शेख निजामुद्दीन औलिया को, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को, शेख नसरुद्दीन महमूद को। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को। प्रश्न संख्या आठ, पैगंबर मोहम्मद का जन्म कब हुआ था? 570 ईस्वी में, 622 ईस्वी में, 642 ईस्वी में, 670 ईस्वी में। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 570 ईस्वी में। प्रश्न संख्या नौ, गुरु नानक देव का जन्म कब हुआ था? चौदह सौ उनचास ईस्वी में, चौदह सौ तिरपन ईस्वी में, चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में, चौदह सौ निन्यानवे ईस्वी में। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में। प्रश्न संख्या दस, चैतन्य ने शिक्षा दी भक्ति की, ज्ञान की, वैराग्य की, सूफी मत की। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए भक्ति की। प्रश्न संख्या ग्यारह, गुरु नानक का शिष्य लहना आगे चलकर किस नाम से प्रसिद्ध हुआ? अमरदास, अंगद, रामदास, अर्जुन अर्जुन दास। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, अंगद। प्रश्न संख्या बारह, त्यागराज कौन थे? राजनीतिज्ञ, वैज्ञानिक, संगीतज्ञ, नर्तक। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, संगीतज्ञ। प्रश्न संख्या तेरह, संगीत की दुनिया में में सितार के जादूगर नाम से किसे जाना जाता है? त्यागराज, तानसेन, रहीम सेन, पुरंदर दास। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तानसेन। नहीं सॉरी, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, रहीम सेन। प्रश्न संख्या चौदह, गुरु नानक का वास्तविक नाम था अंगद, लहना, नानक, नरेंद्रनाथ। गुरु नानक का वास्तविक नाम क्या था? अंगद था, लहना था, नानक था, नरेंद्रनाथ था। तो उनका गुरु नानक का वास्तविक नाम नाम नानक था। इसका ऑप्शन सी सही होगा। प्रश्न संख्या पंद्रह, तानसेन का वास्तविक नाम था आनंद पांडे, मुरली पांडे, रामतन पांडे, विष्णु पांडे। तो इनका नाम था रामतन पांडे। ऑप्शन सी सही होगा। प्रश्न संख्या सोलह, गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम था सिद्धार्थ, नरेंद्र, देवदत्त, विशाल दत्त। तो इनका गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था? सिद्धार्थ था। ऑप्शन ए सही होगा इसका, ए ऑप्शन सही होगा। प्रश्न संख्या सत्रह, स्वामी विवेकानंद का वास्तविक नाम था बटुकेश्वर दत्त, नरेंद्र नाथ दत्त, कृष्ण दत्त, सुरेंद्र नाथ दत्त। तो इसका वास्तविक नाम था नरेंद्र नाथ दत्त। प्रश्न संख्या अठारह, कन्फ्यूशियस का वास्तविक चीनी नाम था लाओश्रू, वु वांग, कुंजश्रू, मेंगश्रू। तो इनका वास्तविक नाम था कुंजश्रू। ऑप्शन सी सही होगा। प्रश्न संख्या उन्नीस, उर्दू के मशहूर शायर मिर्जा गालिब का वास्तविक नाम था मुश्ताक अली, असदुल्ला खां, सैफुल्ला खां, यूसुफ खां। तो इनका वास्तविक नाम था असदुल्ला खां। प्रश्न संख्या बीस, किसने कहा था दिल्ली अभी दूर है? अमीर खुसरो, निजामुद्दीन औलिया, फिरोज तुगलक, शेख सलीम चिश्ती। इस किसने कहा था दिल्ली दूर है? निजामुद्दीन औलिया। ऑप्शन बी सही होगा। प्रश्न संख्या इक्कीस, दुख में सब सुमिरन करें, सुख में करे न कोई, यह पंक्ति किसने कही है? मीराबाई, सूरदास, कबीरदास, तुलसीदास। तो ये पंक्ति कबीरदास ने कही है। ऑप्शन सी इसका सही होगा। प्रश्न संख्या 22, किसने कहा था राम और रहीम एक ही ईश्वर के दो अलग अलग नाम हैं? गुरु नानक देव, कबीरदास, स्वामी विवेकानंद, महात्मा गांधी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी कबीरदास। प्रश्न संख्या 23, किसने यह आह्वान किया कि पुनः वेदों को अपनाएं? रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद, ज्योतिबा फूले, स्वामी दयानंद सरस्वती। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी स्वामी दयानंद सरस्वती ने कहा था पुनः वेदों को अपनाएं। प्रश्न संख्या 24, संत कबीर किसके शिष्य थे? रामानुजाचार्य, वल्लभाचार्य, नरहरिदास, रामानंद। संत कबीर किसके शिष्य थे? रामानंद के। ऑप्शन डी इसका सही होगा। प्रश्न संख्या 25, संगीत सम्राट तानसेन के गुरु थे? रामदास, हरिदास, रामानंद, रामानुज। तो ये थे हरिदास। ऑप्शन बी सही होगा। प्रश्न संख्या 26, सिख धर्म के प्रवर्तक गुरु नानक देव का जन्म कहाँ हुआ था? अमृतसर, आनंदपुर, तलवंडी, पटना साहिब। तो इनका जन्म हुआ था तलवंडी में। प्रश्न संख्या 27, सिखों के दसवें और अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह की जन्म स्थली है? नांदेड़, तलवंडी, अमृतसर, पटना साहिब। तो इनकी जन्मस्थली कहाँ है? पटना साहिब। ऑप्शन डी इसका सही होगा। प्रश्न संख्या 28, इस्लाम धर्म के प्रवर्तक पैगंबर मोहम्मद का जन्म कहाँ हुआ था? मदीना में, मक्का में, बगदाद में, तेहरान में। इनका जन्म हुआ था मक्का में। ऑप्शन बी सही होगा। प्रश्न संख्या 29, बौद्ध धर्म के प्रवर्तक गौतम बुद्ध की जन्म स्थली है? लुम्बिनी, कुशीनगर, राजगृह, कपिलवस्तु। इसका ऑप्शन ए सही होगा। जन्मस्थली कहाँ है? लुम्बिनी है। प्रश्न संख्या 30, आदि शंकराचार्य का जन्म कहाँ हुआ था? काशी, कलादी, कांचीपुरम, मदुरै। तो इनका जन्म हुआ था कलादी में। शंकराचार्य का जन्म कहाँ हुआ था? कलादी में। ऑप्शन बी सही होगा। प्रश्न संख्या 31, कौन सा स्थान गौतम बुद्ध से संबद्ध नहीं है? लुम्बिनी, सारनाथ, पाटलिपुत्र, वैशाली।
इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं। ए ऑप्शन में दिया हुआ है लुम्बिनी, सारनाथ, पाटलिपुत्र, वैशाली। तो इस ऑप्शन क्वेश्चन को डिलीट कर देते हैं, इसमें आंसर्स कुछ गलत दिए हुए हैं। प्रश्न संख्या बत्तीस देखते हैं और ये अंतिम प्रश्न है आप लोग का। गुरु गोविंद सिंह की समाधि स्थित है आनंदपुर साहिब, अमृतसर, नांदेड़, नाहन। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ये स्थित है नांदेड़ में।